सुप्रभात प्यारे बच्चों, प्रकृति की चीज़ों को देखकर हम सबके मन में तरह तरह के सवाल आते हैं। जैसे पेड़ों पर फूल और पत्ते कहाँ से आते हैं? फूलों में रंग कौन भरता है? बच्चों, आज की हमारी कविता है फूल। इसे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा है। इस कविता में बच्चा अपने माली से सवाल करता है कि पेड़ों की खाली डाली पर फूल कहाँ से आते हैं? इस पर माली जवाब देता है कि फूल पेड़ों में ही छिपे होते हैं। जब हवा उन्हें बुलाती है तो वे सुंदर सुंदर रंगों में सज धज कर पेड़ों से बाहर आते हैं। फूलों के आते ही उनकी खुशबू चारों तरफ़ महकने लगती है। उनका रस पीने के लिए तितली और भौरे मानो गीत गाते हुए आते हैं। ऐसा लगता है फूल सबको हंस हंस कर गले लगा रहे हों। फूल अपने खुशबू से सारी धरती महका देते हैं। उम्मीद है बच्चों, आपको यह कविता पसंद आई होगी। धन्यवाद।